दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों GS दृष्टि सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे जीव विज्ञान यानी Biology से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन और सामान्य ज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों इस भाग में हम प्रमुख मानव रोग के अंतर्गत विषाणु जनित रोगों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो GS दृष्टि जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग ग्यारह। दोस्तों सबसे पहले हम विषाणु जनित रोग यानी वायरस से संबंधित रोगों के बारे में जानेंगे। सबसे पहले आइए जानते हैं विषाणु क्या होते हैं। दोस्तों विषाणु शब्द की उत्पत्ति जो है ये लैटिन शब्द वायरस से हुई है और इसका रासायनिक संगठन इस प्रकार होता है कि ये प्रोटीन आवरण से घिरे हुए न्यूक्लियक अम्ल का खंड होता है और विषाणु केवल जीवित कोशिकाओं में ही वंश वृद्धि कर पाते हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों, विषाणु शब्द लैटिन भाषा के वायरस से उत्पन्न हुआ है और ये प्रोटीन आवरण से घिरे न्यूक्लियक अम्ल का खंड होता है और ये केवल जीवित कोशिकाओं में ही वंश वृद्धि करते हैं। और विषाणुओं के अध्ययन की शाखा विषाणु विज्ञान या वायरोलॉजी कहलाती है। तो याद रखिएगा, वायरोलॉजी शाखा के अंतर्गत विषाणुओं का अध्ययन किया जाता है। आइए देखते हैं प्रमुख विषाणु जनित रोगों के बारे में। सबसे पहले दोस्तों देखिए चेचक के बारे में हम जानेंगे। अप्रैल 1977 में भारत चेचक मुक्त घोषित किया गया था और चेचक के या चेचक रोग जो है इसके संचार का माध्यम रोगी की त्वचा, थूक, वायु और वस्त्र आदि होते हैं और इसके लिए उत्तरदायी विषाणु यानी चेचक के लिए उत्तरदायी विषाणु वेरियोला होता है, जिसको आर्थोपॉक्स वायरस फैमिली का सदस्य माना जाता है। दोस्तों चेचक बहुत ही महत्वपूर्ण जो है विषाणु जनित रोग था जो अब भारत से समाप्त हो चुका है और रोगी की त्वचा, थूक, वायु और वस्त्र आदि से इसका प्रसारण होता था, इसलिए चेचक रोगियों को दोस्तों परिवार के अन्य सदस्यों से दूर रखा जाता था और उसके लिए विशेष जो है साफ सफाई की आवश्यकता होती है। आइए देखते हैं कंठमाला रोग के बारे में, जिसको मम्प्स कहा जाता है। दोस्तों कंठमाला रोग का कारण मम्प्स वायरस होता है, जिसका जो रासायनिक नाम है या जीव वैज्ञानिक नाम मम्प्स आर्थोरिबियोली वायरस होता है। और कंठमाला रोग से जैसा कि आप जान रहे हैं कि इससे प्रभावित जो ग्रंथि होती है वो है पैरोटिड ग्रंथि और इसको अन्य नाम गलसुआ भी कहा जाता है, जिसमें गाल और उसके नीचे का एक भाग फूल जाता है और काफ़ी दर्द होता है।
आइए अब जानते हैं दोस्तों पोलियो वायरस के बारे में। बहुत ही महत्वपूर्ण है और आप जानते हैं पोलियो वायरस के खात्मे के लिए पल्स पोलियो अभियान भी बड़े मात्रा में चलाया गया है, बड़े पैमाने पर भारत सरकार द्वारा। दोस्तों पोलियो वायरस जो है तंत्रिका ऊतकों के नष्ट होने का कारण है और इसके कारण पेशियों तक संदेश पहुंचना बंद हो जाता है और इसके कारण पक्षाघात यानी पैरालिसिस हो जाता है। और इसका कारण क्या है? तो पोलियो का कारण जो है दोस्तों देखिए पोलियोमाइलिटस वायरस होता है। याद रखिएगा पोलियोमाइलिटस विषाणु पोलियो का कारण है। दूषित भोजन और जल से पोलियो जो है फैलता है। दोस्तों भारत में पोलियो उन्मूलन कार्यक्रमों की शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे से हुई थी और भारत में बाईवेलेंट पोलियो वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है। डब्ल्यू एच ओ ने दोस्तों देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा 24 फरवरी 2012 को भारत को सक्रिय पोलियो वायरल संचरण वाले स्थानिक देशों की सूची से हटा दिया गया और 27 मार्च 2014 को क्षेत्रीय प्रमाणन आयोग यानी आरसीसी द्वारा भारत को पोलियो मुक्त प्रमाणित किया गया। और एक महत्वपूर्ण तथ्य ये है पोलियो के बारे में कि पोलियो का टीका दोस्तों उन्नीस सौ बावन में जोनास साल्क द्वारा विकसित किया गया था, पहला टीका, और अल्बर्ट साबिन द्वारा पहली ओरल पोलियो वैक्सीन विकसित की गई थी। तो जोना, जोनास साल्क द्वारा दोस्तों वैक्सीन, पोलियो वैक्सीन जो है पहला टीका एक साथ विकसित किया गया था उन्नीस सौ बावन में और अल्बर्ट साबिन ने पहली ओरल पोलियो वैक्सीन बनाई थी। आइए एक महत्वपूर्ण व्याधि हेपेटाइटिस बी के बारे में जानते हैं। दोस्तों हेपेटाइटिस बी जो है ये हेपा डीएनए वायरस परिवार का जो है एक वायरस है और इससे मानव का लीवर यानी यकृत प्रभावित होता है। इसके द्वारा लीवर में सूजन और जलन होती है और इसके संचार का माध्यम संक्रामक शारीरिक द्रव या इन्फेक्टेड बॉडी फ्लूइड्स होते हैं। तो याद रखिएगा हेपेटाइटिस बी जो है दोस्तों ये हेपा डीएनए वायरस परिवार द्वारा ये लीवर को प्रभावित करता है, जिसके कारण लीवर में सूजन और जलन होती है। इसके संचार का माध्यम संक्रामक शारीरिक द्रव होता है। डेंगू, दोस्तों डेंगू जो है देखिए इसको हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है। डेंगू, डेंगू को हड्डी तोड़ ज्वर कहा जाता है और इसका कारण डेंगू वायरस फ्लेविवायराइड फैमिली का होता है डेंगू वायरस। और इस रोग के वाहक जो होते हैं दोस्तों एडीज एजिप्टी नामक जो है एडीज एजिप्टी और एडीज एल्पोपिक्टस और क्यूलेक्स फैटिगेंस नामक मच्छर होते हैं और इन्हीं के द्वारा दोस्तों डेंगू वायरस का संचरण होता है। और इसका लक्षण, डेंगू का लक्षण ये है कि शरीर में जो रक्त होता है, हमारा रक्त में प्लेटलेट्स की संख्या तेज़ी से गिर जाती है, जिसके कारण तीव्र शरीर दर्द के साथ तेज बुखार होता है। इसी कारण इसको हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है। एक अन्य वायरस संबंधी रोग है रेबीज। देखिए दोस्तों, रेबीज से केंद्रीय नाड़ी तंत्र प्रभावित होता है। रेबीज इससे प्रभावित होने वाला अंग जो है केंद्रीय नाड़ी तंत्र है और इसका कारण रेबीज वायरस होता है और इसको अन्य नाम जलांतक और हाइड्रोफोबिया भी कहा जाता है, क्योंकि इस रोग में रोगी को जल से बहुत अधिक डर लगता है। और देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसके संचार के माध्यम में कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़, लोमड़ी और रैकून आदि जंतुओं से जो ये वायरस है इसका फैलाव होता है। देखिए रेबीज वायरस का फैलाव या संचार माध्यम कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़, लोमड़ी और रैकून आदि जंतुओं द्वारा प्रसारित होता है। दोस्तों रेबीज की वैक्सीन की खोज लुई पाश्चर द्वारा अठारह सौ पचासी ईस्वी में की गई थी और प्रथम वैक्सीन प्राप्तकर्ता जोसेफ मेस्टर थे। और इसके प्रमुख लक्षणों में दोस्तों रेबीज के जो प्रमुख लक्षण हैं उसमें देखिए रोगी को पानी से डर लगता है और वो तेज बुखार से पीड़ित होता है। पीत जर ज्वर या येलो फीवर क्या है? दोस्तों इसका कारण येलो फीवर वायरस होता है जो कि फ्लेविविराइडी फैमिली से होता है। और पीत ज्वर के जो रोगवाहक होते हैं वो एडीज मच्छर, जो एडीज एजिप्टी परिवार का होता है, एडीज मच्छर दोस्तों येलो फीवर वायरस के वाहक होते हैं। आइए देखते हैं एडीज मच्छर के बारे में। एडीज मच्छर दोस्तों ये कई सारे जो वायरस जनित रोग होते हैं उनका वाहक होता है, जैसे येलो फीवर यानी पीत ज्वर, डेंगू ज्वर यानी dengue fever, chikungunya, Zika virus या जीका ज्वर और मायरो ज्वर, ये एडीज नामक मच्छर से इसका जो है प्रसारण होता है। और एडीज मच्छर को टाइगर मच्छर भी कहा जाता है और इसकी पहचान पैरों पर सफ़ेद धारियां इसके उपस्थित होती हैं। तो एडीज जो मच्छर होता है दोस्तों इसको टाइगर मच्छर भी कहते हैं और ये कई प्रकार के ज्वर जो वायरल फीवर होते हैं उनका कारक होता है। येलो फीवर, चिकुनगुनिया, पीत ज्वर, जीका ज्वर और इसकी पहचान पैरों पर सफ़ेद धारियों द्वारा की जाती है।
दोस्तों एक देखिए, एक महत्वपूर्ण बीमारी है जापानी इंसेफेलाइटिस, जिसको शॉर्ट में जेई कहा जाता है। और जापानी इंसेफेलाइटिस से दोस्तों शरीर का मस्तिष्क प्रभावित होता है। इसमें फ्लेविविराइडी कुल का विषाणु उपस्थित होता है। क्यूलेक्स मच्छर दोस्तों जापानी इंसेफेलाइटिस के लिए उत्तरदायी विषाणु फ्लेविविराइडी कुल के विषाणु के लिए जिम्मेदार होते हैं। और उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में बच्चों के लिए इसे एंडेमिक यानी महामारी घोषित किया गया था। और कुछ वर्ष पहले दोस्तों काफ़ी सारे बच्चों की मौत हो गई थी मस्तिष्क ज्वर यानी जापानी एंसेफेलाइटिस के कारण। और दोस्तों महत्वपूर्ण है कि ये वर्षा वाले स्थानों में जहां सुअर और मच्छरों का प्रकोप ज़्यादा होता है, वहां मस्तिष्क ज्वर व्याधि फैलने की संभावना ज़्यादा होती है। आइए देखते हैं एड्स के बारे में। तो दोस्तों एड्स के संचार का जो माध्यम होता है, एड्स संचार का माध्यम असुरक्षित लैंगिक संपर्क है और दूषित रक्ताधान। इसमें संक्रमित माता को अपरा द्वारा शिशु को ये एड्स के जो लक्षण हैं फैल जाते हैं। और विश्व में एचआईवी के नौ उप प्रकार पाए जाते हैं। भारत में एचआईवी का सी टाइप प्रभावी है और इसका कारण दोस्तों एचआईवी का कारण जो है ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस होता है और इससे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली पूरी तरह प्रभावित होती है। और इसका प्रभाव ये होता है दोस्तों, टी लिम्फोसाइट नामक प्रतिरक्षी श्वेत रक्त कोशिका यानी डब्ल्यूबीसी ये नष्ट हो जाती हैं और अनेक संक्रामक रोगों से ग्रसित होकर रोगी की मृत्यु हो जाती है। दोस्तों एक दिसंबर को प्रतिवर्ष विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है और चार्ल्स रॉबर्ट सी गैलो द्वारा H T L V three जिसको human T cell leukaemia virus नामक एड्स की खोज की गई थी। तो याद रखिएगा चार्ल्स रॉबर्टो सी गैलो द्वारा H T L V third human T cell leukaemia virus नामक एड्स कारक की खोज की गई थी। और एड्स रोगी के पहचान के लिए दोस्तों एलिसा टेस्ट और वेस्टर्न ब्लाट नामक परीक्षण किए जाते हैं। तो याद रखिएगा एलिसा परीक्षण और वेस्टर्न ब्लाट ये एड्स की पहचान के लिए किया जाता है। दोस्तों एड्स का संक्रमण किससे नहीं होता है? सूखे चुंबन से, हाथ मिलाने या साथ रहने से, खांसी और छींक से, मच्छरों और खटमल के काटने से एड्स का संचरण नहीं होता है। आइए एक महत्वपूर्ण जो है वायरस रोग निपाह वायरस के बारे में जानते हैं। देखिए दोस्तों निपाह वायरस जो है ये पहली बार मलेशिया के गांव सुंगाई निपाह में पहचानी गई थी और इसी के कारण इसको निपाह वायरस कहा जाता है और इसका कारण निपाह हेनिपा वायरस होता है। ये जूनोटिक रोग है। फ्लाइंग फॉक्सेज यानी चमगादड़ या फल चमगादड़ द्वारा इसका प्रसारण होता है और निपाह वायरस से संक्रमित होने पर 50 से प्रतिशत, 50 से 75 प्रतिशत मृत्यु दर पाया जाता है, यानी निपाह वायरस काफ़ी अधिक खतरनाक वायरस है। आइए कुछ शब्द हैं और उनके अर्थ जान लेते हैं। पैंडेमिक क्या है दोस्तों? पैंडेमिक किसी रोग का विश्व के बड़े क्षेत्र में फैल जाना और इसको पैंडेमिक कहा जाता है। जैसे कोविड नाइन्टीन महामारी को पैंडेमिक घोषित किया गया था। एपिडेमिक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों संक्रामक रोग का किसी विस्तृत क्षेत्र में कम समय में ही तेजी से फैलना, और एंडेमिक ये रोग का सीमित क्षेत्र विशेष या जनसंख्या में अस्थायी रूप से रहना या फैलना एंडेमिक कहलाता है। जीवाणु जनित रोग के बारे में आइए जान लेते हैं। वायरस के बाद अब आइए प्रमुख जीवाणु जनित रोगों के बारे में जानते हैं। देखिए दोस्तों, जीवाणु क्या होते हैं? तो जीवाणु सबसे सरल एक कोश की आद्य जीव होते हैं और ये पौधे में, मानव में, पशुओं में उपस्थित होते हैं। तो देखिए जीवाणु जो हैं सबसे सरल एक कोश की आद्य जीव हैं और ये पौधों में, मानव में, पशु में इनके कारण जो है बीमारियां फैलती हैं। जीवाणुओं से संबंधित देखिए ट्यूबरकुलोसिस, जिसको टीबी या क्षय रोग कहा जाता है, इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों ट्यूबरकुलोसिस या क्षय रोग जो होता है इससे प्रभावित अंग हमारा फेफड़ा होता है। इसका कारण माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक जीवाणु होता है। दोस्तों माइकर माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जीवाणु ये जो है क्षय रोग का कारण है और इसके खोजकर्ता रॉबर्ट कोच रहे हैं। इसका अन्य नाम दोस्तों यक्ष्मा यानी यक्ष्मा भी जीवाणु रोग को कहा जाता है, जिसको कि टीबी या ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं। टीबी के उपचार के लिए दोस्तों देखिए डाट्स यानी डायरेक्टली ऑब्जर्व्ड ट्रीटमेंट जो है प्रयोग किया जाता है। डब्ल्यू एच ओ द्वारा इसे उन्नीस सौ चौरानवे में प्रस्तावित किया गया था। और देखिए M D R T B multi drug resistant TB जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसके लिए टीबी के उपचार के लिए मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट टीबी का प्रयोग किया जाता है। तपेदिक के बैक्टीरिया पर एंटीबायोटिक औषधियों का प्रभाव जो है ये ख़त्म हो जाता है। ये दोस्तों तपेदिक या टीबी के रोगी पर बैक्टीरिया या एंटीबायोटिक औषधियों का प्रभाव खत्म हो जाता है और इसका कारण ये है कि डाट्स या दवाइयों का कोर्स पूरा न करना। जब डाट्स यानी दवाइयों का कोर्स पूरा कर लिया जाता है तो इससे काफ़ी हद तक निजात पाई जा सकती है। टीबी का जो लक्षण होता है कफ के साथ खांसी, बलगम में खून, और इसके लिए दोस्तों वैक्सीन जो है बीसीजी यानी बैसिलस क्लैमेटी गुएरिन जो है वैक्सीन लगाई जाती है, बीसीजी वैक्सीन। और एल्बर्ट कामेट और कैमिल गुएरिन ने बीसीजी वैक्सीन की खोज की थी।
आइए देखते हैं प्लेग के बारे में। दोस्तों प्लेग जो है बहुत ही खतरनाक रोग रहा है, जीवाणु जनित रोग रहा है प्लेग। इससे फेफड़ा और लसिका ग्रंथियां यानी लिम्फ नोड प्रभावित होती हैं और इसका कारण जो है वो रहा है पास्चुरेला पेस्टिस या एर्सिनिया पेस्टिस बैक्टीरिया और इसके रोगवाहक पिस्सू होते हैं। लक्षण, प्लेग के लक्षणों में दोस्तों तेज बुखार और शरीर पर गिल्टियां पड़ना होता है। आइए देखते हैं सैल्मोनेला बैसिली जीवाणु के बारे में। तो ये देखिए उसकी आकृति बनाई गई है सैल्मोनेला बेसिली की। इसकी संरचना दोस्तों ये राड के आकार की होती है सैल्मोनेला बैसिली जीवाणु और इसकी इस रोग भोजन में विषाक्तता यानी फूड पॉइजनिंग के कारण ये रोग होता है। नॉन स्पोर फॉर्मिंग और दोस्तों ये कच्छाभिका यानी फ्लैगेला युक्त होता है और इसके प्रसार का माध्यम संक्रमित जल और दूषित भोज्य पदार्थ होते हैं। आइए हैजा के बारे में, तो जीवाणु जनित प्रमुख रोग हैजा यानी कॉलरा के बारे में जानते हैं। हैजा का कारण विब्रियो कोलेरी नामक जीवाणु होता है दोस्तों, याद रखिएगा विब्रियो कोलेरी, और इसकी खोज रॉबर्ट कोच के द्वारा की गई थी। हैजा के जो जीवाणु हैं उसका प्रसारण दोस्तों दूषित जल और भोजन के द्वारा होता है और इसका लक्षण लगातार दस्त और उल्टियां हैं। और हैजा से प्रभावित अंग इंस्टेंटाइन इंटेस्टाइन यानी आंत जो है वो हैजा से प्रभावित होता है। आइए डिप्थीरिया के बारे में जानते हैं। डिप्थीरिया दोस्तों इसका कारण जीवाणु है। देखिए डिप्थीरिया, डिप्थीरिया का कारण जीवाणु होता है और ये जीवाणु इसका नाम है कोरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरी और इसका अन्य नाम रोहिणी और गला घोटू रोग भी होता है। और इसका लक्षण ये है दोस्तों, डिप्थीरिया में होता ये है कि जो रोगी होते हैं उनको सांस लेने में कठिनाई होती है और टॉन्सिल्स बढ़ जाते हैं। इसके लिए डीपीटी वैक्सीन जो है एक संयोजी टीका होता है और इससे रिस्पायरेटरी सिस्टम से संबंधित श्वास नली प्रभावित होती है, लेकिन इसमें सांस लेने में कठिनाई और टॉन्सिल्स बढ़ना ये डिप्थीरिया के प्रमुख जो हैं समस्याएँ होती हैं। काली खांसी या पर्ट्यूसिस जिसको कहते हैं दोस्तों, काली खांसी का कारण क्या होता है इसको जान लेते हैं। हीमोफिलस पर्ट्यूसिस या बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस नामक जीवाणु जो है ये काली खांसी का कारक होता है और इसको कुकुर खांसी के नाम से भी जाना जाता है, जिसको हुपिंग कफ कहते हैं। और इसका लक्षण ये है कि इस रोग में लगातार खांसी आती है और इसके लिए दोस्तों देखिए डीपीटी वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है और इससे भी मानव का श्वसन तंत्र प्रभावित होता है और इसका उपचार डीपीटी वैक्सीन से किया जाता है।
निमोनिया, दोस्तों निमोनिया जो है इसको फुफ्फुस शोथ या फुफ्फुस प्रदाह कहा जाता है निमोनिया को, और इसका कारण जो है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी नामक जीवाणु होता है। न्यूमोनिया में रोगी को तेज तेज बुखार और फेफड़ों में पानी आ जाता है। इसके लिए न्यूमोकोकल वैक्सीन जो है इसके उपचार में प्रयोग किया जाता है और इससे प्रभावित अंग फेफड़े होते हैं। तो याद रखिएगा, न्यूमोनिया स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी से होता है और इसमें तेज बुखार और फेफड़ों में पानी चला जाता है, जिसके लिए न्यूमोकोकल वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है। टाइफाइड, तो दोस्तों टाइफाइड का अन्य नाम आंत्र ज्वर या मियादी बुखार होता है। मियादी बुखार इसलिए दोस्तों इसमें रह रहकर जो है पहले तो दवा खाने पर थोड़ा ठीक हो जाता है, फिर आता है, तो ये मियादी बुखार है। और इसका जो कारक होता है सैल्मोनेला टाइफी होता है। इसके खोजकर्ता डॉक्टर डेनियल ई साल्मन अट्ठारह सौ पचासी अट्ठारह सौ पचासी में डॉक्टर डेनियल ई साल्मन ने टाइफाइड की खोज की थी और इससे आंत प्रभावित होती है। इसके लिए टीएबी वैक्सीन जो है प्रयोग किया जाता है। और दोस्तों टाइफाइड के लिए या टाइफाइड जो है गंदा पेयजल से प्रभावित होता है, फैलता है, प्रसारित होता है और इसके लक्षणों में तेज बुखार और सिर दर्द होता है। टिटनेस, तो दोस्तों टिटनेस का कारण क्या है, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्लास्ट्रीडियम टिटेनी जो है ये टिटनेस का कारण होता है। इसका अन्य नाम धनुष टंकार है और इसको लॉकजा भी कहा जाता है। और टिटनेस के प्रमुख लक्षणों में देखिए, टिटनेस के जो लक्षण हैं इसमें तेज बुखार, शरीर में ऐंठन और जबड़ा बंद हो जाता है। टिटनेस के उपचार के लिए डीपीटी वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। और इसके प्रसार का तरीका मुख्यतः जंग लगे लोहे के धातु के टुकड़ों से घाव का संक्रमण हो जाए और इससे न्यूरोसिस्टम यानी तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम प्रभावित होता है। सुजाक, आइए देखते हैं अगले मानव व्याधि सुजाक या गोनोरिया के बारे में। सुजाक का कारण निशेरिया गोनोरी है और इससे मानव का मूत्र मार्ग प्रभावित होता है। इसकी खोज लुडविग सिगमंड निशेर ने अठारह में की थी और इसका लक्षण मूत्र मार्ग में सूजन होता है। इसके प्रसार का माध्यम असुरक्षित यौन संबंध है। सिफिलिस, दोस्तों सिफिलिस महत्वपूर्ण व्याधि है और देखिए सिफिलिस की खोज फ्रिट्ज सार्डिन और एरिक हाफमैन ने 1905 में की थी। इस रोग का कारण ट्रिपोनेमा पैलिडम है और प्रसार का माध्यम असुरक्षित यौन संबंध है। इसका लक्षण ये है कि इसके द्वारा दोस्तों शिश्न में घाव हो जाता है और इससे प्रभावित अंग शिश्न है।
आइए एंटीबायोटिक दवाइयों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, एंटीबायोटिक जो है ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होती है। जीवाणु जनित विभिन्न रोगों के प्रति एंटीबायोटिक दवाइयाँ प्रभावी होती हैं। ग्राम प्लस और ग्राम माइनस दोनों प्रकार के जीवाणुओं के विरुद्ध एंटीबायोटिक दवाइयाँ प्रभावी होती हैं। और एंटीबायोटिक का सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण क्लोरेरेम्फी रेम्फनिकाल होता है और इसका अन्य नाम क्लोरोनाइट्रोमाइसिन और एजिथ्रोमाइसिन है। आइए देखते हैं पेनिसिलिन के बारे में। तो दोस्तों, पेनिसिलिन महत्वपूर्ण एंटीबायोटिक है जिसकी खोज 1928 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा की गई थी और ये अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा पेनिसिलिन की खोज पहली एंटीबायोटिक थी और इसकी प्राप्ति पेनिसिलियम नोटेटम नामक कवक से हुई है। नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक क्या होते हैं? तो दोस्तों, सीमित जीवाणुओं के विरुद्ध ये प्रभावी होते हैं, जिसमें एमॉक्सिलिन और पेनिसिलिन आदि आते हैं। सल्फा ड्रग्स या सल्फा दवाइयाँ क्या होती हैं? दोस्तों, सल्फा ड्रग्स जो हैं ये संश्लिष्ट दवाओं का समूह होते हैं और इसमें सल्फोनामाइड, सल्फोमेराजाइन और सल्फाडाइजिन हैं। सल्फोनामाइड के उदाहरण प्रोटोनसिल और सिबाजोल आदि हैं और पहला सल्फा ड्रग प्रोटोनसिल 1932 में इसका विकास किया गया था। कुष्ठ रोग के बारे में यानी लेप्रोसी के बारे में जानते हैं। दोस्तों, कुष्ठ रोग का जो संचार का माध्यम है वो शारीरिक संपर्क है और इसका कारण माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री और माइक्रोबैक्टीरियम लेप्रोटमासिस है। और दोस्तों, कुष्ठ रोग के बारे में विशेष तथ्य ये है कि वर्ष 2005 में भारत कुष्ठ मुक्त घोषित कर दिया गया था और इसके लक्षणों में शरीर पर चकत्ते और उनमें संवेदनशीलता खत्म हो जाना तथा ऊतकों का अपक्षय होना है। कुष्ठ रोग के निवारण के लिए कौन-कौन से प्रयास किए गए हैं? तो उन्नीस सौ तिरासी से राष्ट्रीय कुष्ठ निवारण कार्यक्रम नेशनल लेप्रोसी इरेडेक-, इरेडिकेशन प्रोग्राम का संचालन किया गया था उन्नीस सौ तिरासी से। और उपचार के लिए यानी कुष्ठ रोग से उपचार के लिए दोस्तों एम डी टी यानी multi drug therapy, dapsone, rifampicin और क्लोजाजिमीन, क्लोफाजिमीन का प्रयोग किया जाता है। तो D M D T multi drug therapy या मल्टी ड्रग ट्रीटमेंट ये कुष्ठ रोग के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो जिसमें हमने विषाणु जनित और जीवाणु जनित प्रमुख रोगों, उनके उपचार और उनके लक्षण तथा कैसे उनका, अ, प्रसारण होता है, प्रसारण माध्यमों के बारे में हमने जाना। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि जीव विज्ञान में मानव स्वास्थ्य और पोषण तथा मानव रोगों से संबंधित कई सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए आप इस टॉपिक को बहुत अच्छे से तैयार करिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।